नमस्कार मुश्य शर्मा की चर्मा आपका स्वागत है अच्छा करती हूँ कि आप सब लोग अच्छे होंगे और आज मैं आपके साथ एक recipe शेयर करने जाने हूँ जिमी कंद जिसको कि मैंने ये चील लिया है अच्छे से और साफ कर लिया है इसमें मिट्टी बहुत होती है त और इस जब भी कोई आप सब्ची चीले तो ऐसी कोई भी वेस्ट लेने पॉलिथिन वगएरा तो उसके उपर काट ले तो अब इसमें मेरा काम कम हो जाएगा इसको एस एज इस फेंग दूंगे ये मेरा काम कम हो गया अब आई इसको मैंने फीसिस करनी है और ये सर्सो के त इसको शैलो फ्राइन करूंगे इनको मैं इसको शैलो फ्राइ करूंगे और बहुत ज़्यादा ओए डालने पर सारा ओल ने इस वेलो गाती है तो बाकी ओलो फिर किसी और सब्सक्राइब काम नहीं आता तो इसमें कम से कम पेन में इसको फ्लाइथर नहीं है इसको भी काड़ करके फ्राइ करूंगे और इसके बाद में इहाँ पर लिया है यह तो माइटा है अपनी पसंसे डाल सकते हैं जितना आप चाहें प्याश है हरी में इच्छा है अगर रख है यह और रहसुन खाना चाहते हैं ठाइए कोई माना ही नहीं है लेकिन मेरे घर में लैसुन नहीं खाते हैं तो आप लोग डाल सकते हैं जैसे प्याश डर्ली की प्याश के साथ साथ ही आप लैसुन दालते हैं इसको बुच्छी उच्छी चलाते रहेंगे और गोल्डन ब्राउन होने तर इसको पकाना है तो प्रस रेखिए यह गोल्डन ब्राउन होने लगा है कलर चेंज हो गया है पहले यह पींक कलर में आ रहा था पीच कलर में गुलावी कलर में और अब ही देखिए चेंज हो गया है इसको मैं अल्टपर्ट कलकर और पका को अलगा अ है आई इस एलिक कुप होगा और उसके बाद हम जब ग्रीव में डालेंगे तो फिर आज में बताते हम इसको पकता है करना है अब इसको प्लेट में काल दो हुए और इसी कडाई का यूज करते हुए काम को नहीं बढ़ाना है इसी कडाई को हम यूज करेंगे और इसी में ऑयन डाल करके इसमें छौंक बनाएंगे ग्रेवी बनाएंगे कि बर्तन की कम करना है काम दो कम करना है और रेसिपी भी वारी कम्प्लीट हो जाई है कि प्रेट से मैंने ओयल लिकान लिया इसे यह यह हो गया यह दिखाती हुए आपको ऐसे गल चुका है तो अभी देखिए यह मेरा हार खाना सर्चों के तेल में बनता है तो मैं यहां पर दालूंगी के लिए प्रॉपर है इसी की डब्बी में लिए तो कमी डलती है तो मैं यह दबकानी बना रहा है ताकि मिस नहीं हो यह अब मैं जीरा एड़ करूंगी इसमें क्यों मेंट सीर कस्तूरी मेथी यह सब लोग फ्लेम पर करना है में इसमें ओनें एड़ होंगी अलो फ्लेम पर इसको सास्ट बनाना है हाई फ्लेम पर नहीं बूलना चाज को मीडियम फ्लेम और लो मीडियम फ्लेम पर आप इसको बूलेंगे जब हलकी ब्राउन हो जाएगी फिर्स में आगे और एड़ करेंगे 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 करेंग अलो व्लेम पर आपकर क्वांठा क्राप़ क्राइव पटजिक रूजग और डी किया। अगि प्याज सॉफ्ट हो गई है अगे अगे है अगे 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 राए कोरेंड आप मसालिक अब जादा आप कर सकते हैं कि दाल चीन है अब कोई मसाला आपको फ़सान नहीं तो बन डालिए हाफ कूप हो जाए तखी मसाले आपको जाए तखी मसाले आपको लीजिए मिनिमम गयस रखनी है जो मसाले यदि करने आप बंद भी कर सकते हैं अगर जब मसाले डाले अब कोई मसालों की करने को अब करें कूप हैं युट्याष नहीं से भी मद्चल्ट जाए नहीं डालना आपको इसमयल आने लगीगी हरकी हर्की लोफ लेंपकर या विदाव लोफ क्रेम बंग करें तब भी मसाला चपना भूल जाता है अब इसमें इसे शाइब करें। अब इसमें हाई प्रेल करें अब बूल ने के इसमें मसाला छोल कि एक लगको बनाना अब यहां अब यहां अब मैं यहां पर यह जो मैंने पेस्ट बनाया था यह निक्सर जाकर इसी में पानी डाल करके पानी इसी में डाल करें ताकि जो पेस्ट का सार होता है तो वह पीस ना जाएगा वह हमारी नालों में नहीं जाना चाहिए खाने की चीजें उसे वेस्ट ना करें अब यह भी मैं इसमें एड़ कर दो और इसे हम ढ़क करके पकाएंगे इसमें गरम मसाला और इसे लो फ्लेम पे पकाएंगे अलो फ्लेम पे हम लास्ट में क्यों पकाते हैं वह आप जाने गएंगे तो जिन्वीकल पकाया है कोई और सब्सक्राइब नहीं जाली है तो उसे आपस में अअदर आ अगर कर ऐना सरेaurais सब्सक्राइबिक्षा इसमें और आढ़ा सब्सक्राइब जुद सब्सक्राइब लीगे ना राथे नियुद अच्छे आ हाई चब प्लेट राए न आपको इसको ऐसे उल्टा करें इस तरी से नहीं रखना हो कि जो भी गंदगी होगी वो प्लेट में चिपक जाएगी और उल्टा करने से गंदगी नहीं आएगी इसे जब भी रखे प्लेट को उल्टा करना चाहिए ऐसे नहीं रखना वो नीचे की गंदगी सब्जी चली जाएगी तो इस बात का ध्यान रखा कर देजिए कोही भी वान निकालते हैं तो ऐसे करके रखे प्लेट तो अगे मेरा रेड़ी है जी मीकंद बहुत बढ़िया बनाया है मैं और आप सबको आना पड़ेगा जी मीकंद खाने के लिए फिल बाता है कैसा बना है टेस्ट करके बताएगा कमेंट में लिखना ज़रूर है कैसा बना है मै पूछूंगी सबसे तो अब मैं इसमें फोड़ा कोरेंडर लीव्स एड़ कर दूंगी अब और फ्रेंट यह निकि हर सब्ची में कोरेंडर लीव्स टालने से टेस्ट आ जाता है कि मौक संदर लग रही है ऐसा नहीं है को एले लिए लिए टेस्ट पी फ्लेवर भी तभी जाए sniff ऑगा जब कि सब्ची का अच्छा अचोई लिए सब्ची में ही कोई फ्लेवर नहीं है सटाल्टिंग से ही बढ़िया नहीं बनी है कोई वी सब्च बनाते हैं तो मेंन है कि स्टार्टिंग कैसे करनी है और बीच का तो प्रोसेस अल्मोस्ट सभी का सेम होता है लेकिन यह देखना है कि स्टार्टिंग कैसे करनी है और एंड में किम बातों का ध्यान में रखना है कोई भी रेसिप्या आप बनाई है स्टार्टिंग और एंड का बहुत ध् करना हो आजकल बॉइस भी रहते हैं तो बॉइस को भी को परशानी नहीं सब्जी को बनाने में बहुत ही परफेक्ट बनेगी कोई दिक्कत नहीं है अब गैस की फ्लेम को मैं बंद कर देती हूं और इस सब्जी के साथ हरी मिर्च बहुत बढ़िया लगती है और कैसे बनी मेरी रसीपी बताईएगा थैंक्स वाचिंग फिर मिलते नेक्स्ट वीडियो में और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं करा वो बेल आइकन दबा दे बटन दरूर दबाईएगा और मिलते रहिए तो जैसे भी आपका विचारों कमेंट सेक्शन में देना यह सब कर दिया मैंने सबजी को खाने के लिए त्यार है अब टेस्ट कीजिए जल्दी जल्दी आएए टेस्ट करने के लिए और अब टेस्ट करके सब्सक्राइब करते हैं है और मैं भी कंमेंट लाइक करता हूँ हूं जो कोई कमेंट लिखता है उसको Unit Avengers ब्से को मैया क्वाइब friends you bought a cha support whether or a good summer's done thanks for fortune